क्या आपके aloo ki sabzi जल्दी खराब हो जाती है? आज मैं आपको लंबे सफर के लिए aloo ki sabzi बनाना सिखाऊंगा जो 3-4 दिन तक खराब नहीं होगी। ये मजेदार aloo masala आप आज बनाएं और 3-4 दिन तक आनंद उठाएं, क्योंकि ये aloo ki sabzi जल्दी खराब नहीं होगी। aloo ki sabzi के लिए हमें चाहिए 5 MEDIUM SIZE के आलू। इस आलू को हमने पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है। अब इस आलू के हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। मैं इस aloo ki sabzi को छिलके के साथ ही बनाऊंगा। गैस को ऑन करेंगे और एक पैन में डालेंगे 4 टेबलस्पून मूंगफली का तेल। इस रेसिपी में मूंगफली का तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तेल गर्म होने पर 1 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, आधा टीस्पून हींग डालेंगे और अब ये आलू के टुकड़े जिसको हमने काट कर रखे थे, आलू के टुकड़े ज़्यादा बड़े ना हो इस बात का ध्यान रखें। अच्छी तरह से मिला लेंगे, कवर करेंगे और पकाएंगे, मगर बीच-बीच में चलाते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। आइए चेक करते हैं। इस aloo ki sabzi को पकने में 15 से 20 मिनट का वक्त लगेगा। आलू का कलर बदल गया है। हमारे आलू अभी भी थोड़े से कच्चे हैं, पूरी तरह से पके नहीं हैं। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले ऐड करेंगे आधा टीस्पून काली मिर्च, जिसको हमने हल्का सा कूट लिया है। अजवाइन डालेंगे आधा टीस्पून। ये है dhaniya jeera powder 1 tablespoon. सेंधा नमक डालेंगे स्वादानुसार। ड्राई जिंजर पाउडर 1 टीस्पून। आधा टेबलस्पून आमचूर पाउडर। काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून। 1 टीस्पून मस्टर्ड पाउडर। और आखिर में खटास को बैलेंस करने के लिए आधा टेबलस्पून शक्कर को डालकर मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। ध्यान रहे, इस safar wale aloo ki sabzi में हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस aloo ki sabzi में हम सिर्फ ड्राई मसालों का ही इस्तेमाल करेंगे। फिर से चेक करते हैं। सूखे मसाले और आलू एक दूसरे से अच्छी तरह से लिपट चुके हैं। आइए चेक करते हैं। हमारे आलू अच्छी तरह से पक चुके हैं, तैयार है। परोसने से पहले टेस्ट जरूर करें। आप इस aloo ki sabzi को दही डालकर रोटी, पराठा या थेपले के साथ एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों, आपके हर सफ़र का हम सफ़र चटपटे, स्पाइसी और मसालेदार aloo ki sabzi आप ज़रूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।